पर एक स्पेस जहां पर बाजार का कन्विक्शन नहीं बना है और वो है IT across the board. आज IT में आप भारी गिरावट आते हुए देख रहे हैं। Infosys के नतीजों के बाद मूड बिगड़ते हुए दिखाया, अगर लार्ज कैप IT हो या मिड कैप IT, सारे स्टॉक्स पर आज दबाव बना है। आइए एक बार कुशल से जानते हैं जो दो दिग्गज कंपनीज ने अपने नतीजे डिक्लेयर कर दिए हैं, TCS और Infosys. यहां पर अगर आप कंपैरिजन करें तो क्या निकल कर आ रहा है, क्या बड़े टेकअवेज होने चाहिए, एंड ऑफ कोर्स आज की गिरावट को भी थोड़ा समझते हैं। कुशल बताइए, TCS और Infosys किसने कैसा प्रदर्शन किया है?
देखिए, यहाँ पर सबसे इंटरेस्टिंग चीज TCS और Infosys में ये निकल कर आ रही है कि Infosys के जिस तरह से नंबर्स आते हुए दिख रहे हैं वो क्लियरली TCS को अंडर परफॉर्म करता हुआ दिखा है। बट कुछ एक पैरामीटर्स पर हम अगर हम देखें तो यहाँ पर बेटर साइड पर आपको गाइडेंस नजर आती हुई दिखेगी। खासकर अगर आप सबसे पहले TCS का पॉइंट रेज करते हैं तो आप देखिए यहाँ पर डॉलर आई ग्रोथ लगभग 2.6% बढ़कर आती हुई दिखी थी, जो कि अनुमान के मुताबिक आई है। हालांकि अगर आप देखें तो 0.7% की जो बढ़त है Infosys में वो काफी कम रही है, जितनी एक्सपेक्टेशन थी करीब दो सवा दो परसेंट की एक्सपेक्टेशंस थी। और एफ वाई ट्वेंटी थ्री का जो कांस्टेंट करेंसी गाइडेंस है वो भी उन्होंने बढ़ाकर 13 से 15% कर दिया है। यानी कि इसके पहले जो एक्सपेक्टेशंस थी करीब करीब 12 से 14% की जो एनालिस्ट मानकर चल रहे थे, तो जो आई ग्रोथ गाइडेंस है वो 13 से 15% दी है, तो उससे एक थोड़ी सी पॉजिटिविटी बनती हुई नजर आ सकती है आगे चलकर। वहीं दूसरा पॉइंट की तरफ आप नजर डालें तो तिमाही आधार पर मार्जिन्स इसमें TCS क्लियर कट विनर निकल कर आ रहा है, 0.6% ही गिरती हुई दिखी है, तो बहुत ज्यादा मार्जिन्स पर दबाव TCS के केस में नहीं हमें आता हुआ नजर आया। जबकि आप देखिए करीब करीब 2% की गिरावट जो है Infosys में आई है और 21.5% की लगभग कंपनी ने मार्जिन दर्ज की है। और गाइडेंस भी एनालिस्ट का एस्टिमेट था 22 से 24% का, उसके मुकाबले 21 से 23% की गाइडेंस कंपनी ने दी है मार्जिन के लिहाज से। जहां तक एट्रिशन दर की बात है, लगातार सभी IT कंपनियां आप देखिए पिछले 2 या 3 क्वार्टर से इस चीज से जूझ रही हैं और अभी भी इसमें स्लो डाउन के संकेत नहीं नजर आ रहे हैं, जिसमें आप देखिए ऑलमोस्ट दोनों ही कंपनियां लगभग लगभग 2% की बढ़त जो है इनके एट्रिशन दर पर होती हुई दिखी है। पर लार्जली आप देखिए ऑलमोस्ट 10% का गैप जो है एट्रिशन वाइज Infosys में ज्यादा हमें देखने को मिल रहा है। और अंत में अगर आप पॉइंट देखें तो यहाँ पर ब्रोकरेज हाउसेस की जो रिपोर्ट्स आती हुई दिख रही है वहां पर आप फोकस रखिए। गोल्डमैन सैक्स यहाँ पर खरीदारी की राय देता हुआ नजर आ रहा है और लगभग लगभग मौजूदा भाव से 23% के अपसाइड और आज के फॉल को अगर आप एनकाउंटर करेंगे तो 4 से 5% और उसमें जो आप जोड़ लीजिए दोनों ही काउंटर्स के लिए। और Infosys के लिहाज से आप देखिए जेफरीज जो है अभी भी इस पर बुलिश है, खरीदारी की राय देते हुए दिख रहे हैं। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली इनका ये मानना है कि अभी जिस तरह से TCS के कंपैरिजन में डिस्काउंट पर ट्रेड कर रहा है वो कहीं ना कहीं इसके बाद वो गैप मीट होता हुआ नजर आएगा। तो देखना होगा कि किस तरह की चाल जो है आगे चलकर Infosys की बनती हुई नजर आती है।
चलिए, तो एटलीस्ट वैल्यूएशन गैप तो यहाँ पर थोड़ा कम होगा, बट डेफिनेटली अच्छा नहीं लग रहे हैं बाजार को नतीजे, और इसलिए आप रिएक्शन सिर्फ Infosys पर ही नहीं देख रहे हैं, अक्रॉस IT space आपको ये रिएक्शन आते हुए दिखाई। किरण जी, जरा एक बार Infosys के चार्ट्स पर राय दें सर, और गिरावट देखते हैं। 1620 के लेवल पर तो आ ही चुका है, आज 1600 के नीचे का भी लो इसने बनाया है, 8 महीने का निचला स्तर छुआ था सर, क्या लगता है अब Infosys के लिए?
देखिए, Infosys में बहुत ही इंपॉर्टेंट नेकलाइन है, वो टूट गई है, तो पोजिशनली मुझे लगता है कि थोड़ा सा वीकनेस रहेगा, पर इमीडिएट जाएगा ये कहना बहुत मुश्किल है, क्योंकि हमने वर्टिकल फॉल 1900 से 1600 तक देखी है। तो मुझे लगता है कि थोड़ा सा पुल बैक देखने को मिलेगा, थोड़ा सा साइडवेज चलेगा, पर वीकनेस बिल्कुल IT stocks में देखने को मिलेगी। तो जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए IT stocks bye करने में। और अभी के लिए मैं मैं तो अवॉइड लिस्ट में रहूंगा, पुल बैक पे बेचने की सलाह दूंगा। जो नेकलाइन की अभी वैल्यू है लगभग सिक्सटीन सेवेंटी फाइव के आसपास है, तो सिक्सटीन फिफ्टी के आसपास अगर मिलता है तो तब पच्चीस तीस रुपए के रिस्क लेके शॉर्ट पोजीशंस क्रिएट कर सकते हैं। मैं कैश लेवल्स की बात कर रहा था।
हम्म, तो शॉर्ट पोजीशन रैली पर फिर से करेंगे, यानी कि और गिरावट की संभावना इस पर डेफिनेटली बनती हुई दिख रही है जहां तक Infosys का सवाल।